आपके पास ऐसा कुछ भी बचा हुआ नहीं है जो आपने नहीं पढ़ा है तो सारे कंसेप्ट हम पढ़ चुके हैं आपको ऑपरेटिंग के बारे में पता हैं इंवस्टिंग के बारे में जानते हैं आप बारे में जानते हैं अभी उन कंसेप्ट के बेसिज्स पर हम कश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं तो आज का पहला करें आपके सामने कुछ एड़ा एक बहुत अच्छा कुछ आपको अल्मूस्ट आयो हुआ और वूर्ड एक्जाम में आयो हुआ क्शन है तो कुछन बहुत अच तो नेट प्रॉफिट विपोर टेक्स निकालने वाला वह यहीं पर यूज कर दूँगा उसके लिए अलग से एडिस्टमेंट में नहीं जाओंगा क्योंकि आप तो इस प्रॉटेट जा सकरें तो सबसे पहले आपको शेर फंड दिया हुआ है और उसमें अपको पता शेर फाइनसिंग में लिख देंगे प्रोसीड्स प्रॉम शेयर और यह बढ़ रहा है क्योंकि घटता नहीं है में कितना पैसा आया 10 लेक इसको से तने वोडागश दफर इसके बाद रिजड़्वंट भॉल में पर स्टेकर यह आपका प्रॉपिट द्यूरिंग दार विए फश्लैक से तन लेक होने का मतलब है कि अबढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे इसके बाद non current liability long term liabilities 4 लाक से 6 लाक हुई है यानि 2 लाक का आपने बोरो किया है या को लोन लिया है कुछ भी consider कर लो तो proceeds from long term liability तोल इसके बाद आप current liability पढ़ाएंगे बच्चे ट्रेड पेबल ट्रेड पेबल तो working capital change का हिस्सा है यह तो working capital changes का हिस्सा है तो सर हमीने है consider ना करें नहीं करेंगे उसके बाद short term provision note number 2 एक चीज़ मिलने वाली है इसमें provision for tax इसमें एक चीज़ मिलेगी उसका नाम है provision for tax चेक करो कि adjustment तो नहीं है पहले तो provision for tax को यहाँ पर देख लो यह रहा short term provision में provision for tax एक बीस एक चालिस और जो adjustment है वो केवल मशीन के ऊपर है केवल मशीन के ऊपर यानि टेक्स की कोई adjustment नहीं है और मैंने क्या कहा था अगर adjustment नहीं है तो current year का operating में प्लस और पिछले साल का operating में माइनस बाद में जाके हो ठीक है तो आप यहाँ पर प्रोविजन पूर टेक्स जो current year का है यहाँ प्लस कर एक चालिस आगे बढ़ने इसके बाद हमारा लाइबलेटी साइट कंप्लेट हो गया लाइबलेटी मोड कुछ आपको गिवल नहीं है assets पे आएंगे assets पे non current assets में fixed और उसमें tangible का note number 3 और देख रहे हैं आप यहाँ पर क्या है machine है और accumulated debt और adjustment भी है अगर adjustment नहीं होती तो machine 33 से 42 हो रही है मैं 9 लाग की purchase लिख देता investing में और debt 3 से 4 हो रहा है यह operating में प्लस होता है non cash होता है debt operating में प्लस लेकिन अगर adjustment है तो मुझे इसका account बनाना पड़ेगा जिसके लिए मैं अलग से working note में जा रहा हूँ आप account ड्रो कर लेगा तो account बनेगा इसका एक तो बनाना पड़ेगा accumulated debt का account और एक बनाना पड़ेगा आपको machine लिए का फोड़ा ठीक से समझने ना बच्चे क्योंकि exam का concept है विल्कुल आए गया accumulated debt का balance BD आप यहां पर लिखेंगे क्योंकि liability होती है और balance CD आप यहां लिखेंगे assets का balance BD इधर और balance CD इधर यह बच्चपन के रूल साब तो accumulated debt शुरू में 3,00,00 था और फिर 4,00,00 हो गया चार लाक है बच्चे और machinery पहले कितनी थी 33,00,00 और फिर यहां पर 42,00 मैंने आप से बोला था कि यहां पर बस एक ही चीज़ आती है to machine और इसे क्या बोलते हैं इसका नाम है total debt on sold assets एक्जाम में मत लिख दे ना यह आपके लिख रहा हूं बस मैं इसका नाम है total debt on sold assets बेची गई assets का total debt चेक करिए जो assets है during the year a piece of machinery costing 40,000 वाला machine का एक हिस्सा जिस पे accumulated debt लगा जिस पर आस्तक 30 का debt लगा तो 40 वाली पर आस्तक कितना debt लगा 30 तो यह 30 आप यहां पर लेखेंगे to machine 30 अब आप total करेंगे तो 4,30,000 और 4,30,000 में से 3,00,000 माइनस होंगे तो 130 बचेगा यह by SPL statement of P&L के नाम से आता है जो कि operating में plus होता है इसका नाम मैंने आपको बताया था कि इसे ही हम क्या बोलते हैं current year का debt बोलते हैं तो बड़ा असान है accumulated debt account, BD डालना, CD डालना और यहां पर बेची के asset का debt डालना जो निकल कहाएगा statement of P&L debt आ जाएगा और इसमें क्या करेंगे मैंने पहले आपको बोला था इस figure को डालो accumulated debt कितना? 30,000 फिर जितने में बेची उसके लिए buy bank लिखते हैं नुकसान हुआ तो statement of P&L अब खुद focus करो 40 वाली एक machine थी जब उस पे 30 का debt लग गया तो आज कितने की बचेगी? 10 की और आपने कितने में बेच दी हो? 9 में तो आपने 9 में बेची इसका मतलब आपको 1000 का loss अब आपने जैसे हैं total किया 45,40,000 और इस में से ऊपर 33,000 को minus किया तो 9,40,000 आपका purchase निकल गया to bank और treatment आपक operating में minus, यह investing में plus होता है और loss operating में plus होता है, non operating तो यह मैं अब सारी information उपर use करने वाला हूँ क्रिशन में तो हम आगे बढ़ रहे हैं, तो हमने अब क्या क्या देखा, बटा क्रिशन में कोई dividend वगएरा तो है नहीं, तो यहाँ पर इसका नाम आ जाएगा, net profit before tax, मैंने आपको बताया था ना, NPBT working note से निकालते हैं, आगर कोई dividend होता तो वोर प्लस पर लेते हैं, लेकिन dividend इसमें है तो यह कितना आ गया, 540, इसके बाद add करते हैं, नोन ओपरेटिंग एंड नोन कैश एक्सपेंस, विजनस के ऐसे खर्चे जो नोन कैश हैं, और कुछ ऐसे खर्चे जो विजनस के नहीं है, नोन ओपरेटिंग है, तो जैसे अभी आपने देखा, डैप एक नोन कैश on sale of machine, यह भी एक कैसा खर्चा है, यह एक नोन ओपरेटिंग एक्सपेंस, क्लियर है यहां तक, तो हमने यह total treatment कर लिया, tangible assets का, और अच्छे सर्व ने कर दिया, बस यहां पर वो लिख देते हैं, sale of machine, क्योंकि आपने एक machine को बेचा है, और वो भी कितने में बेचा है, 9000 में और आपने साथ साथ एक machine को खरीदा भी है, purchase of machine, तहेरे लाख चालिस हजार, तरे, 9,40,000 में परचेस किया, मैं इसको थोड़ा सा वापस से करेता हूँ, तो 9,40,000 में आपने अभी purchase करी है, ठीक है बच्छे, आगे आ जाते हैं, intangible assets में, note नमबर 4, और note नमबर 4 में आपक usually goodwill कम होती, हार question में कम होरी होती है, उस time पर मिया प्लस कर देते हैं, goodwill right off, लेकिन इस बार goodwill कम नहीं होरी, इस बार goodwill बढ़ रही है, तो purchase of goodwill, investing activity में आप लिख देना, आपके पास से कितने पैसे गए, क्योंकि कितनी हुई है, 45-49, तो 4,00,000 थी आपने goodwill purchase, तो आपने यह भी कर लिया, inventory, working capital change में जाएगा, working capital change में, और यह end में answer मिलवाता है, यह इनके काम, ठीक है, अब हम सिर्फ total कर देखें, यहां आएगा operating income, before working capital changes, तो यह आगया, 671, add करते हैं, increase in current liability and decrease in current assets, और less करते हैं, decrease in current liability and increase in current assets, तो चेक करेंगे, current liability में trade payable, 4,00,000 से 3,00,000 घट गए, यानि pay कर दिए, तो decreasing current liability, trade payable, 1,00,000 घट गए, inventory, 3,20 से 5,00,000 परचेस कर ली होगी, तो inventory, 1,80 के परचेस कर ली होगी, और इसके बाद trade receivable, same है, कुछ नहीं हुआ, ना बड़े ना घटे, तो कर 280 माइनस कर देने चाए, तो आपका ये आगया, 391, इसका नाम है, operating income before tax, यहाँ आप क्या माइनस करते हैं, टेक्स पेड पिछले साल वाला, कितना था पिछले साल का टेक्स पेड, एक बीस, तो जैसे ही ये माइनस करेंगे, आपका 271 आ जाएगा, और इसका नाम क्या है, cash flow from operating activity, अब आप financing में जाएगे, नोचार 1331, यह माइनस में आया, इसे बोलेंगे cash investing में, cash used in investing activity, क्योंकि माइनस में है, तो used है, और इसके बाद यहाँ कितना आया, 12 लेंग, इसका नाम क्या है, cash flow from financing activity, अब आपकी तीनो एक्टिविटी का आप total करो, कि आपने अलग-अलग कितना कमाया किनों से, तो first plus second plus third, बारह और तो 71, चौदे 74 यहाँ से आया, और 1331 यहाँ चला गया, तो आपने तीनों एक्टिविटी से कितना कमाया, 140, अब आप इसमें add करते हो, opening cash and cash equivalent, अब आप यह बात बताओ, कि आपने तीनों से एक-चालिस कमाया, साल के शुरू में देखो, कितना cash छा, साल के शुरू में देखो, कितना cash छा, कितना था 240, तो एक-चालिस्तों कमाया और 240 शुरु में था, तो इसका मतलब, आज तुमारे पास 380 cash होना चाहिए आज तुम्हारे पास 380 होना चाहिए तो क्या closing का cash 380 है 380 तो यह closing cash and cash equivalent तो बच्चे इस तरह से हम cash लोगे question करते हैं यह इस तरह का question है जो exam में आता है क्योंकि exam में बढ़े वाले questions नहीं आते कि आपको बहुत देड़ तक question करना पड़े का बहुत सारी item होगी छे नंबर में question आएगा और इस तरह का ही question होगा इसमें जाद हमेनत आप से वह नहीं कर दाएगा तो हम आगे एक और example ले सकते हैं समझने के लिए अच्छा सा जस्ट वेट कर देड़े कर दो हमें जाद हमें जाया है झाले आप पका गरई झाले तरह को ख़ब हमें एक सार्वर झाले एक हरो झाले कर दो हम दोगता है कि अ घच जजित झाल झाल सब्सक्राइब के लिए छोटा कुर्शन हम एक बार चेक करते हैं दखो आपके साथ एक कुर्शन नमबर तीन आपको नजर आ रहा है राज लिमिटे लिए तो इस कुर्शन के थ्रू हम को चिल और कंसर्ट को पना स्टॉंग करने की कोशिश करते हैं देखिये राज लिमिटेड है आपको उन को प्रॉफिट दे रख यह थैज और कुछ बात है लिखई के लिखने है ने ने पकितना लगा यहां पे इतनी लिटन यह current assets current liability की position है कि किसमें क्या घटा है क्या बढ़ा है आप से केवल और केवल इसमें operating activity मांगी जाएगी क्या cash flow from operating बताओ क्योंकि आपको पूरी balance sheet नहीं दी और अगर आपने मेरा format बढ़िया तरीके से रटा हुआ है तो यह समझा हुआ है तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है आप देखो कितना इजिली इस कर सकते हो आप अराम से अपना format यूज करो cash flow statement बना रहे हैं particular साप यहां लिखते ही हैं यहां पर details आपकी होती हैं यह हम यहां क्या लिखते है cash flow from operating activity यही पूछा गया है मुझसे वास्ताम सबसे पहले profit during the year हम लेतेए profit during the year logo जिस सबसे पहले profit during the year आपको साफ लिखा है सकता रहे 50 इस बारना आपको direct information दे रखें direct information आपको यहां देख के बाद आप क्या plus करते हैं देखो यह डैप गुडविल इटन ओफ यह सब क्या है कि कौन सी हैडिंग में आएगा यह आएगा एड करते हैं नोन ओपरेटिंग एंड नोन कैश एक्सपेंस आपको याद होना चाहिए सारे फॉर्मेट और यह हर एक आइटम डैप प्लस होता है ओपरेटिंग में गुडविल इटन ओफ प्लस होती हो ओपरेटिंग में और लॉस और सेल अफ मशिनरी भी लॉस और सेल अफ यह से प्लस होता है पिछले ज़गा है प्लांट और मशिन पर चालिश हजार गुडविल रिटन ओफ गुडविल रिटन ओफ इंटैंजिबल एसेट्स रिटन ओफ पच्छेस हजार और यह लॉस और सेल ओफ एसेट्स लॉस और सेल यह कितना हुआ है 9000 कि इतना होने के बाद पिर देखो आपको जो य इनकम है युद्ट चेंज़ चांज है है यह नहीं है वर्किंग काटल चेंज़ तो पहले आप यहाँ पर नाम लिख देना ओपर टिंग इंकम पफोर वर्किंग कापितल चेंज आज है तो यह कितना आ गया आप था एकतीस चालीस ऐसको पच्छिस एक पिच्छान में 204 र चीछ अप एड़ करतेिंग टीज एन्डिकरी दी एन्डिक्रीजइन ट wildly क्रते और लेस्ट टेइए डिक्रीजइन टो लिटी एंडिक्रीइन टीन wszyscy तट लिएन्ड अबढ़地 पेसे जगह कम पड़ जाएंगे हमें थोड़ा सा बड़ा को सिदुछ में वही बचार है तो इसका हम थोड़ा सा नीचे लिखें लेस करते हैं decrease in current liability and increase in current inventory इन्वेंट्री से 87 हो रही है थोड़ा इधर से देखना इस बार यह ऐसे लिखे हुआ है 15 और 16 अभी गल्द कर दो 17 बढ़ रहा है इन्वेंट्री बढ़ रहा है तो मतलब पैसा गया खरीदा होगा तो increase in current assets inventory 17 से बढ़ गया तो माइनस कर दो trade receivable 67 से 58 तो कितना फर्क है 9000, 9000 से कम हो रहे हैं यानि पैसा दे गए trade receivable decrease in current assets 9000 रुपे दे गए इसके बाद cash in hand का कोई काम नहीं होता cash in hand में आता है answer मिलवाने की हाँ कोई use नहीं है इसका trade payable 68 से 77 9000 बढ़ रहे हैं तो trade payable अगर बढ़ते हैं तो plus कर दो 9000 अधर current liability साथ से 4 अधर करेंट लाइबलेटी साथ से कम हो रही हैं कम हो रही है तो माइनस करो अधर current liability साथ से तरह मतलब 3000 कम हो और इसके बाद trade payable बेटर ट्रेड पेबल नहीं होगा यह कुछ और होगा त्रेट पेबल लिखा हुआ है मैं इसको भी कुछ नहीं माननों मैंसे ट्रेट पेबल दोबारा नहीं हो सकता तो गलती से कुछ हो गया है तो फिर हापर हम इससे टोटल कर लेंग कि 99 18 प्लस हो जाएगा और 17 30 20 माइनस हो जाएगा तो एक तरह से 2000 माइनस कर दो 1952 आ गया cash flow from operating एक तो मैंने आपको अभी एक complete कुछन कराया और एक कुछन ऐसा कराया इसमें किवल ओपरेटिंग एक्टिविटिन निकाने अगली बार हम एक ऐसा कुछन लेकर आएंगे जिस में आपके पास adjustment तीन से चार बढ़ जाएंगे उसमें tax की adjustment में आ जाएगी पर्पोस डिविडेंड भी उसमें adjustment में लेंगे और बैटर concept क्लियर करेंगे तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक take care, bye bye